भारत में सबसे ज़्यादा मसालों की खेती होती है लेकिन क्या आप जानते हैं काली मिर्श की खेती सबसे ज़्यादा कहा होती है अगर नहीं तो चलिए हम आपको कुछ आप्शन देते हैं करनाटक, तमिलनाडू, कीरल, आंत्पदेश सोचिये, सोचिये, क्या लगता है आपको सबसे ज़्यादा कहा होती है काली मिर्श की खेती तो चलिए हम ही बता देते हैं इसका सही जवाब है केरल अब जान लेते हैं इसके फायदे और खासियत के बारे में काली मिर्श को मसालों का राजा कहा जाता है खाने को तीखा स्वाद देने के लिए काली मिर्च लोगों का पसंदीदा मसाला है, क्योंकि इसके फायदे बहुत है काली मिर्च में पाई प्राइम नामक असायन होता है जिसके कारण इसका स्वात तीखा होता है काली मिर्च एक नगदी फसल है इसकी खेती से जादा लाब कमाया जा सकता है वहीं भारत में काली मिर्च के सबसे बड़े उत्पादक राज्य की बात करें तो इसमें केरल है यहां की जलवायू और मिट्टी इलाइची और काली मिर्च उत्पादन के लिए काफी भैतर है इस वज़ा से यहां काली मिर्च का बंपर उत्पादन होता है देश में अकेले केरल में ही 90 फीस्दी काली मिर्श का उत्पादन किया जाता है साथ ही केरल को भारत का मसाला उद्ध्यान कहा जाता है काली मिर्श में भरपूर मात्वा में पोशक्तत्य पाया जाते है इसमें विटमिन A, C, B,anken पाया जाता है ये सूजन और पेट में गैस, कब्स और अपच के लिए लापकारी होती है और इसके सेवन से वजन कम होता है इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही नए सवाल के साथ फिर मिलेंगे तब तक आप देखते रहें किसान तक अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दे